तो आज हम जानने वाले हैं कि kidney function test क्या होता है, इसके बारे में जानेंगे और kidney function test में कौन-कौन से ऐसे टेस्ट होते हैं जो एक kidney की स्थिति को जानने के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब नहीं है तो जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो हम जान लेते हैं सबसे पहले kidney function test क्या होता है। एक्चुअली इसको आप kft के नाम से भी जानते हैं, आरएफटी के भी नाम से जानते हैं, जिसको renal function test भी हम बोलते हैं। तो kidney क्या होता है कि हमारे शरीर का महत्वपूर्ण अंग है जो अच्छे स्वास्थ्य को बनाए रखने में शामिल होती है। kidney की जो डिसऑर्डर होते हैं उसमें अक्सर कोई भी लक्षण आपको दिखाई नहीं देता, लेकिन जब तक ये गंभीर रूप से यानी कि डैमेज नहीं हो जाती है, इसलिए टेस्ट ही एकमात्र ऐसा तरीका है जिससे आप जान सकते हो कि आपकी जो kidney है उसकी स्थिति क्या है, यानी कि kidney आपकी ठीक तरीके से काम कर रही है कि नहीं, या kidney में कोई प्रॉब्लम तो नहीं चालू हो रहा है जिसके सिम्टम्स आपको पहले नहीं दिखाई देते हैं। तो इसके लिए डॉक्टर रिकमेंड करते हैं कि आपको kft का टेस्ट करवाना चाहिए। तो इसमें देख लेते हैं कौन-कौन से पैरामीटर होते हैं। सबसे पहले आप देखोगे सीरम क्रिएटिनिन लेवल, ये क्या होता है, हमारे ब्लड से टेस्ट किया जाता है और इसमें इसकी जरूरत क्या पड़ती है या ये कैसे बनता है, जब हमारे शरीर के अंदर कोई भी मांसपेशियां जब सामान्य रूप से जब टूटती है और टूट फूट से अधिक जो उसमें से जो वेस्ट पदार्थ जो बनता है जो निकलता है वह क्रिएटिनिन का रूप ले लेती है। जब ब्लड में क्रिएटिनिन का स्तर kidney की डैमेज के diagnosis के लिए शुरुआती संकेत होते हैं। एक्चुअली होता क्या है कि जब आपके बॉडी के अंदर कोई भी मांसपेशी जब टूटती है तो kidney बनता है, क्रिएटिनिन बनता है और वह हमारे kidney के द्वारा फिल्टर होता है। लेकिन जब हमारी kidney ठीक से अगर फिल्टर नहीं कर पाती है उसको, तो वह हमारे बॉडी के अंदर ही धीरे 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 जमा होने लगता है। आज जमा होने के बाद जब आप ब्लड टेस्ट करवाते हो तो जो kidney जो क्रिएटिनिन का लेवल होता है वह बढ़ जाता है। तो उससे ये संकेत मिलता है कि आपके बॉडी के अंदर क्रिएटिनिन का लेवल बढ़ा हुआ है, मतलब कि आपकी kidney में कोई ना कोई प्रॉब्लम है, आपकी kidney ठीक से काम नहीं कर रही है। जो उसका औसतन नॉर्मल रेंजेस आप देखोगे जो महिलाओं में होती है 1.2 होता है और पुरुषों में 1.4 से कम होता है। तो ये उसके नॉर्मल रेंजेस होते हैं कि इससे अगर कम है तो आपके जो kidney है वो ठीक से काम कर रही है, यानी कि क्रिएटिनिन बढ़ा हुआ नहीं है तो आपकी kidney बता सकता है कि ठीक से काम कर रहा है। उसमें एक और पैरामीटर होता है, वो होता है कि ब्लड यूरिया नाइट्रोजन। अब ये क्या होता है, ये रक्त यूरिया नाइट्रोजन टेस्ट हमारे ब्लड में बेकार पदार्थों की जांच के लिए किया जाता है, जिसको हम बयून टेस्ट के नाम से भी जानते हैं। जो यूरिया नाइट्रोजन प्रोटीन, ये क्या होता है कि यूरिया जो नाइट्रोजन होता है वह प्रोटीन से टूटकर एक अलग सा पदार्थ होता है जो कि हमारे रक्त में यूरिया नाइट्रोजन का बहुत बड़ा स्तर बन जाता है, जो कि kidney की समस्या को इशारा करता है। ठीक उसी तरह जिस तरीके से आपके शरीर में जो क्रिएटिनिन का लेवल जब बढ़ता है तो ये बताता है kidney आपका ठीक से काम नहीं कर रहा, सेम उसी तरह से यूरिया बताता है। यानी आप यूँ समझ लो यूरिया और क्रिएटिनिन ये दोनों एक दूसरे के पूरक हैं, यानी कि अगर आपके शरीर में क्रिएटिनिन बढ़ेगा तो यूरिया का लेवल भी बढ़ता है। अब उसके लक्षण और कारण क्या होता है, ये चैनल के ऊपर मौजूद है वीडियो, आप जरूर जाके देख सकते हैं कि किस वजह से यूरिया और क्रिएटिनिन का लेवल बढ़ता है।
जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पैरामीटर वो होता है ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट जीएफआर। ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यह ये बताता है कि आपके जो बॉडी है, बॉडी पार्ट जो है, आपका जो kidney है, वह किस तरह से काम कर रहा है। यानी कि जीएफआर अर्थात ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट, kidney में ग्लोमेरुलर नामक एक नामक एक छन्नी की संरचना होती है जो कि बेदाग पदार्थों को छानने का काम करती है। जो जीएफआर होता है वह एक छन्नी नामक कार्य कार्य क्षमता को मापने का एक टेस्ट होता है जो बताता है कि ग्लोमेरुलरी किस गति से बेकार पदार्थों को छान रही है। kidney की खराबी के चरणों को इसी टेस्ट के माध्यम से जाना जाता है। जो जैसे कि मैं बताया था, जो आपके बॉडी के अंदर जो वेस्ट पदार्थ जैसे यूरिया ज़्यादा बढ़ जाता है या क्रेटिनिन जो बनता है, वह इसी जीएफआर नामक जो एक छन्नी होती है उसी से फिल्टर होकर बाहर निकलता है, यानी kidney फिल्टर करके बाहर निकालती है। तो उसमें ये भी देखना होता है कि आपका जो जीएफआर का जो लेवल है वो ये बताता है कि जो वो छन्नी नामक जो पदार्थ है ना, वो किस स्पीड से काम कर रही है, यानी कि वह हमारे जो ब्लड जो हमारे यूरिन है उसको कितने तेजी से उसको फिल्टर कर रही है, ब्लड को कैसे फिल्टर कर रही है, उसके काम करने का जो स्पीड है वो कैसा है, शायद उसमें तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। ये हमारे जीएफआर के लेवल से ही हमको पता चलता है। फिर हम देखते हैं एक और टेस्ट होता है माइक्रो एल्बुमिनुरिया। यह एक यूरिन से किया जाता है, यानी कि यह टेस्ट आपके यूरिन सैंपल से एल्बुमिन प्रोटीन की थोड़ी मात्रा का पता लगाया जाता है। यह आपको हाई ब्लड प्रेशर और डायबिटिक है तो भी यह बताता है और इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। तो आपको हाई ब्लड प्रेशर, डायबिटिक हो या kidney की बीमारी हो तो उसमें भी यह बताता है। और kidney की अगर यह रेंज बढ़ा हुआ अगर होता है माइक्रो एल्बुमिन, तो उसमें ये पता चलता है कि आपको शायद kidney का भी प्रॉब्लम हो जाएगा। अक्सर आप देखते होंगे जिस भी व्यक्ति को हाई ब्लड प्रेशर या अगर डायबिटिक है तो उसको kidney का प्रॉब्लम धीरे धीरे स्टार्ट हो ही जाता है। तो अब हम नेक्स्ट पैरामीटर देख लेंगे। नेक्स्ट होता है हमारा यूरिन प्रोटीन। आपके यूरिन में प्रोटीन के स्तर का अनुमान लगाने के लिए यूरिन प्रोटीन टेस्ट किया जाता है और यूरिन में प्रोटीन की अधिक मात्रा की उपस्थिति प्रोटीन यूरिया नामक स्थिति को जन्म देती है। यानी कि सेम वही कंडीशन होता है जब हमारे kidney ठीक से काम नहीं करती है तो प्रोटीन भी हमारे यूरिन के अंदर पास होता है। तो इसलिए जब आप यूरिन का टेस्ट करवाते हो तो उसमें आप देखते हो कि प्रोटीन आया हुआ। प्रोटीन क्यों आएगा? जब आपकी फिल्टर ठीक से नहीं होता है, यानी कि kidney आपकी यूरिन को ठीक से फिल्टर नहीं कर रही है, जिसकी वजह से जो एक्सेस जो हमारे जो प्रोटीन है वह यूरिन में चला जा रहा है, जिससे आपको kidney की प्रॉब्लम हो सकती है।